राकेश और शमिता की जोड़ी जो इतने दिनों से सब को पसंद आ रही थी और ये दोनों भी एक दूसरे को काफी पसंद कर रहे थे अब ऐसे में इन दोनों का ब्रेक अप हो गया है इन दोनों का कनेक्शन टूट गया है जी हाँ दोस्तों घर में जब से कुछ बदलाव हुए है निया शर्मा की एंट्री हुई है तब से राकेश बापट के गेम प्ले को लेकर उनके बिहेवियर को लेकर शमिता काफी ज़्यादा अपसेट है इस बात को लेकर राकेश बें अपसेट हो जाते हैं और वो कहते नजर आते हैं कि शमिता मैंने यह सब उमीद नहीं की थी जो अब आप यह कर रही है वही शमिता भी कहती है कि तुमारा तो गेम खेलने का तरीका ही बदल गया है तुम अपनी में होए जा रहे हो तुम अपना खेलो मैं अपना खेलो मुझे नहीं पता था कि मैं जिस कन् meant और अच्छा समझना हूं मुझ पर इतना जाधा ओवर करतेगा मुझे नहीं पता। रिली कि मुझे तुमारे साथ ही कन्टिनिय करना चाहिए तो इशामिता भी गुस्से में आकर कह देती है कि मुझे भी नहीं करना है गंजने ना मुझे अब खेलना है तुम्हें खेलना है तो खेलो वड़ना मत खेलो फूट से दूर रहो बस और इन दोनों के बीच में जगड़ा हो जाता है और एक दूसरे से दूर चले जाते हैं और शमिता भी अपना माइक फेक कर मारती है और कहती है कि मुझे से बात ही बत कहना आपको क्या लगता है इन दोनों का पैच अप हो जाएगा या फिर दोनों एक दूसे से यही लड़ते जगारते रहेंगे आपको जो भी विचार हो हमसे साज है कीजिए कमेंट शेशन के तो और इसी तरीके से और भी खबरे जानने के लिए चानल के साथ बने रहें और चानल को सब्सक्राइब कर लें